प्रस्कु ठेकरक्रम पोस्ट वाक्स नंबर 111 शोताओने मुझकर पोस्ट वाक्स नंबर 111 में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ जैनिद्र आज इस करके में हम संस्कृत को लेकर चर्चा करने जा रहे हैं यहां वیں संस्कृत जो हमारी सबसे प्राचिनितम भाषा के रूप में प्रतिष्ठित है और सिर्फ हमारी नहीं बलकि दुनिया के तमाम भाषाओं में इसको जिस सम्मान के साथ देखा जाता है, समझा जाता है इसके प्रती भाव रखा जाता है, वो बहुत अधुत है क्यों आपने मन की बात में इसका उलेख करते हैं और इस वर्ष भी उन्होंने किया विश्वे संस्कृत दिवस की शुब कामनाएं उन्होंने दी थी समय से रहा है तो आज उस अन्हों का लाव हम सब को बिलेगा डॉक्र सब बहुत-बहुत स्वागत है इस कारिक्रम में आपका आपका भी स्वागत भी है धन्यवाद है करतक गिता है और आपने संस्कृत के परिवेश को लेकर के आज मुझे या चर्चा के लिए बुलाया है तो इसके लिए तुम आपका कोटिश है आपके लिए नमन भी करता हूँ बहुत धन्यवाद डॉक्र साब मुझे ये बताए कि संस्कृत जो अपने आप में ये भाशा है इसकी प्राचिनिता को लेकर चर्चाएं होती है विज्ञानिकता को लेकर चर्चाएं होती है इसमे व्याकरण जिस तरह से इस भाशा का है ये कहा जाता है आप ये बताएंगे कि वो कितना सच है और किस हद तक सच है कि जिस तरह का व्याकरण व्यापक और विशाल विस्तरत व्याकरण इस संस्कृत भाशा के साथ है वो किसी अन्य भाशा के साथ नहीं मिलता है तो इस तरह कि बहुत सारी चीजी हैं जो हम संस्कृत को लेकर गौरों के अन्भूती रखते हैं जब इसकी चर्चा करते हैं विश्व संस्कृत दिवस हमने जैसे 31 अगस्त को मनाया डॉक्ट साब अब मैं देख रहाथा कि हर साल ये तारीख वदल जाती है ऐसा क्यों हो देखे मेरे को ऐसा लगा कि आपके तीन मुख्य विशे हैं एक तो विश्व संस्कृत दिवस को लेकर के संस्कृत की पौरानिक्ता को लेकर के संस्कृत की वैग्यानिक्ता को लेकर के और संस्कृत की व्याकन को लेकर के बिलकुल जहां तक विश्व संस्किर दिवस्क का विशे है ये स्रावन पूर्णिमा से जुड़ा हुआ है। अपने हिसाब से आएगी तो जो तारीक है वो इसलिए अंग्रेजी तारीक है ये इसका कारणा है। खैर हम ये बात्चीत को आगे बढ़ाएं इस विशे में उसके पहले प्रदानमंत्री महुदे ने बहुत सारी बात है कि इस संस्कित के बारे में। यानि उसके तमाम पहलूं को उन्हों ने बहुत गागर में सागर के तरह जो है समोया है अपने मन की बात है। तो मेरा मन था कि हम पहले वो सुने और उसी के हिसाब से आगे की चर्चा हम आपसे करेंगे क्योंकि आपसे बहुत सारी बाते आज जानने को मिलेगी हमें। तो आपके अनमती हो तो प्रधानमंत्री मौदे के मन की बात का वो हिस्सा हम सुन लें। संस्कृत अपनी प्राचिंता के साथ साथ अपनी व्याक्रण के लिए भी जानी जाती है। भारत का कितना ही प्राचिंग्यान हजारों वर्षों तक संस्कृत भाषा में ही सम्रक्षित किया गया है। योग, आईरवेद और फिलोसपी जैसे विश्वों पर रिसर्च करने वाले लोग अब जादा से जादा संस्कृत सिख रहे हैं। कई संस्तान भी इस दिशा में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। जैसे कि संस्कृत प्रमोशन फाउंडेशन, संस्कृत फर योग, संस्कृत फर आईरवेद और संस्कृत फर बुद्धिजम जैसे कई कूर्शिस करवाता है। संस्कृत भारती लोगों को संस्कृत सिखाने का अभ्यान चलाती है। इसमें आप दस दिन के संस्कृत संभाशन शिवीर में भाग ले सकते हैं। मुझे खुशी है कि आज लोगों में संस्कृत को लेकर जागरुकता और गर्व का भाव बढ़ा है। इसके पीछे बीते वर्षों में देश का विशेश योगदान भी है। जैसे तीन संस्कृत डिम्न उनिवर्सिटीज को 2020 में सेंटरल उनिवर्सिटीज बनाया गया। अलग-अलग शहरों में संस्कृत बीच्व विद्यालेओं के कई कॉलेज और संस्थान भी चल रहे है। आयाइटी और आयायम्स जैसे संस्थानों में संस्कृत केंद्र काफी पॉपिलर हो रहे है। मुझे कई बार पहले यह लगता था कि संस्कृत भाषा जो है शायद मुश्किल है समझ में नहीं आती है। यह पंडितों की भाषा यहां उस तरह की है। लेकिन जैसे जैसे पिछले कुछ वर्षों में मैंने संस्कृत को सुनना शुरू किया। और सुनने के आउसर भी जादा मिले पिछले कुछ वर्षों में। तो मुझे लगा कि हम जो भाव है उससे तो जोड़ जाते हैं समझ में आती हैं ऐसी बात नहीं है। अगर आप हिंदी अच्छी तरह समझ सकते हैं और हिंदी भाशा के साथ जुड़े हैं संस्कृत में समझ में आती है। तो इतनी क्लिष्ट तो नहीं है। देखिए मैं बताता हूँ आपको इसका बहुत छोटा उधारन होगा। एफ लन तो आप अंग्रेजी बढ़ते हैं तो अंग्रेजी में बच्छा स्कूल जारहा है इसकी उनग्रेजी मनाओ। तो पहँ दे थे हैं कि तुटेंट इस गइच तो स्कूल ठीक है। यह परिपक्व है अंग्रेजी का इसमें से आप किसी भी शब्द को इधर से अधर करोगे तो यह तो इंटेरोगविटिव हो जाए गलत हो जाए अब आप संस्कृत माई है कहते है कि बाले है विद्यालियम गच्छती अब मैं बतारा हूं आपको कितनी आसान है सरल और दूसरे रूप में गच्छती बालाह विद्यालियम यह ठीक है अच्छा और विद्यालियम गच्छती बालाह यह ठीक है अर बाले विद्यायम गच्छती यह ठीक है आप यह देखिए पर कठोर हूई कहां से भाशा आप यहां सबजेक्ट को अबजेक्ट को कर्म को क्रिया को आगे पीछे बाएं दाएं कहीं भी लगा दे शुद्ध है मतलब शब्द वाक्य में कहीं भी हो कहीं भी हो आर्थ में कोई परिवर्तन नहीं होगा तो बताईए पर कैसे क्लिष्ट वाश है ये पहला उधार दे रहा हुगा आपको शायद आपको भी वाक्य मुझे आहरानी हो रही है पर खुशी भी हो रही है ये जानकर कि एक नया ये मैं आपको छोटा सा उधारन दिया है कुछ और बताईए इसके बारे में आगे हम चलते हैं कि यदि इसकी और इसकी थोड़ी सी मैं आपको प्रिष्ट भूमी जरूर बता दो शायद लोगों हमारे स्वरोताओं को ना पता हो कि जो उत्पत्ती है हमारे वरणों की जो उत्पत्ती है इससे व्याकन भी जुड़ेगा कहते हैं कि भागवान शिव ने जब पहली बार डमरू बजाया नाद करते समय तो उस डमरू मैंसे चौधे आवाज नेकली अच्छा यून, रिल्रिक, एयॉंग, आयाउच, हाइवरट, लन, यमगणनम, जब आया, घड़दस, जब गड़दस, खप चटते चटतव, कप आया, शशशर, हल ये डमरू की आवाज है और ये सारे के सारे आपके स्वर और व्यंजन इसी के अंदर आगे, जिसको आप कहते हो बच्चा ऐसे लेकर के है तक जो बोलता है, ये सब की सब हमारी पौरानिक पद्धती है, स्वरों का उद्गम स्थल है, भागवान शिव का डमरू, वहां से उत्पत्ती है भाशा की, इनवर्णों की, और आगे चलते हैं, तो आप देखिए, जो वेद है, जैनिंदर जी आप बहुत सारी जगे पर मैंने देखा है, मैंने आपको कुरुक्षेत्रा में भी सुना है, उस समय मुझे थोड़ी से आप से हीरशा भी होई कि संस्कृत के परतीप का इतना जबरदस काम है, तो उसकी जब हम पौरान इतना पर जाएंगे, तो वेद को हम मानते हैं, सभी पुरा विष्व मानता है, और वेद को कहते हैं, यह कोई अधभुत करती है, किसी अलोकिक शक्ती के द्वारा इसको रचा गया, ऐसा मानते हैं, यह मानव रचित्रा में है, उसको आप वेदों के समय में, उसमा पर्यावन कैसे थी, और आहुति के द्वारा यग के द्वारा जब चाहते थे, विद्वान लोक बरसात करा लेते थे, उन पर शोध कारी चल रहा है, तो आप वेदिक जीवन को, वेद हमारा जीवन है, यदि वेदिक पद्धति को व्यक्ति जाते हैं, ये पौरानक तक ही मैं बात करा हूँ, इससे पहले कोई और गरंथ है नहीं विश्व में, अच्छा मुझे डॉक्टर सब एक बात की बड़ी खुशी होती ही, देखे, ये सन 1979 से संस्कृत दिवस जोय मनाया जा रहा है, और वैश्यक और राष्टी अस्तर पर इ नजर आती है, और समाज में भी नजर आती है, और दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, क्योंकि अगर सरकार के तरफ से विवस्था के तरफ से कुछ अधिक पहल होती है, तो समाज अपने आप उसमें शामिल हो जाता है, समाज अगर थोड़ा अपनी तरफ से कोई प प्रदान मंत्री महुद जहां भी जाते हैं वो भारती संस्कृती की बात करते हैं आपने देखा हो और भारती संस्कृती कहां से आई संस्कृत से आई और ये भी आपको क्या समको ही पता है पहले संस्कृत पहर संस्कृती और फिर संसकृती और संसकार आप सुन रहे हैं, आज हम विश्व संस्कृत दिवस के संदर में बाचित कर रहे हैं, डॉक्टर दिनेश शास्री जी से, जो कि प्रक्याज संस्कृत विद्वान है, और जैसे कि मैंने पहले भी उलेक किया था, आजकल आप अशोक सिंगल वेद विज्ञाने उंप्रदोगी कि विश्विद्याले गुरुग्राम में विशेश कारे अधिकारी के रूप में कारे रथे हैं, डॉक्टर सब संस्कृत के इतने सारे आयाम हैं, उन पर थोड़ा जो समय हमें अनुमती देगा, उस पर बात करेंगे, लेकि एक बात बहुत आम तोर पर ये चर्चा में आती क्योंकि वेदिक पधती हमारी देवयोग से ही है, दूसरी बात ये है कि जितनी भी हमारी स्तुति हैं, जितनी भी हमारी कथाएं हैं, चाए वो पंचतंत्र की हैं, चाए वो पुरान हैं, ये सभी के सभी हमारे संस्कृत में हैं, यानि देविक प्रक्रिया जहां से भी प्र कालमा जाते हैं, यानि कि जहां पर हमारे कालि दास जी ने रचना ही की है तो कहते हैं कि कालि दास के समय में भी जो जुलाहा तंतु आय जो है, वो भी संस्क्रिट बोलते थे, लकड़ारा भी संस्क्रिट बोलता था, इसका मतलब यह है कि उस समय भी जन भाषा थी डॉक्ट सब सुश्मा स्वराज जी ने एक बार इस बात का जिक्र भी किया था अपने एक संबोधन में और वो बहुत रोचक प्रसंगे अगर आपके अनुमती हो तो मैं उसको शोताओं को भी सुनवाना चाहता हूँ अच्छा लगेगा सुनकर और हमें इस बात का आईसास भी होगा कि संस्कृत एक जन भाषा के रूप में कितनी सम्रिद्ध थी, कितनी प्रतिष्टित थी लोग आजकल कहते हैं कि संस्कृत तो बोलचाल की भाषा नहीं बन सकती संस्कृत कभी जन भाषा नहीं रही शायद इस से बड़ी अध्यानता की बात कोई दूसरी नहीं हो सकती संस्कृत जन भाषा रही है छोटे लोग अनपढ़ लोग बिना विद्याले में गए लोग संस्कृत बोलते रहे हैं राजा भोज के काल में एक प्रसंग आता है कि राजा भोज एक बार अपने प्रजा का हालचाल जानने के लिए जंगल से जा रहे थे सामने से एक लकड़ारा आ रहा था उसने लकडियां काट कर अपने सिर पर रखी हुई थी पसीनों पसीन था राजा ने लकड़ारे को देखा तो तब संस्कृत में ही बादचीत होती थी संस्कृत ही जनभाषा थी तो राजा ने लकड़ारे से कहा किमते भारम बाधती क्या ये भार तुमें कष्ट पहुचा रहा है लेकिन बाद शब्द जो है मित्रो वो धातू है जो परस्माई पदी नहीं चलती आत्मने पदी चलती है संस्कृत में दो तरह की धातू में हैं परस्माई पदी चलती है बाधती बाधता बाधनती और आत्मने पदी चलती है बाधते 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 बाधनते बाध शब्द जो है वो आत्मने पदी में है तो लकड़हरा जवाद क्या देता है भारम न बाधती राजन यथा बाधती बाधते है कि राजा मुझे ये भार कष्ट नहीं दे रहा चितना आपके मुझे बोला हुआ बाधती शब्द कष्ट दे रहा है क्योंकि बाधते शब्द का अशुद्ध उचारण आपने किया है ये शब्द बाधते होना चाहिए तो कौन कहता ये जनभाषा नहीं रही सुना है अपने डॉक्ट साब और शुताव आपने भी सुना होगा इस संसक्रित की जो सुकारेता थी आम जन में और किस रूप में किस लेवल तक थी इस अस्तर तक थी इस बात का बहुत गहरे से एहसास होता है इस प्रसंग के मादिम से अच्छा डॉक्ट साब जो संस्कृत की लोग प्रियता या स्विकारेता या जो धीरे धीरे उसके प्रती लोगों की उदासीन था आखिर क्यों और कैसे शुरू होई ये चीज़े धीरे इस भाशा का हरास बस ये कहिए कि बहुत कारण रहे हैं अंग्रेजी अताई बीच में फिर हम हमारी गुलामी आई उसमें आपको पता होगा कि सभी संस्कृत के गरंथ हमारे गुरुकूल वगरा इस सब नश्ट कर दिये गए आपको आश्यरिय होगा अठाए सो ग्यारे में साथ लाग बत्तिस हजार गुरुकूल भारत में वर्शमा होते थे अच्छा जी और उस समय में इंग्लेंड में एक पहला कॉन्वेंट स्कूल खुला था जब हमारे यहां पर साथ लाग बत्तिस हजार गुरुकूल थे और यहां से एक अंग्रेज देश में जो पत्त्र लिखा है वो सर्विधित है नामतों में भूल गया कि यहां की जो संस्कृती है भारत क कउ पत्दती को कर देना तब उन्हों ने गुरुकूल को विनाश करना सुरू किया कोंवेंट स्कूल बनाए और मेरे ख्याल से आग्रा में और कलकट्ता में ऊर सिंपर पहले कॉन्वेंट स्कूल यह बने वहाँ से पिर गुरुकुलों की नुकसान शुरुआ और आज मुझे इस बात को कहने में कोई संकोच नहीं है, खेद भी होता है कि आज जो गुरुकुल की प्रणाली है, वो कहीं न कहीं हमारी सरकार के कंट्रोल से बाहर है, नियंतर से बाहर है, मेरा सुझाव तो यह है कि सर अरतवर्ष में जवाब गुरुकुल है, उनका नियंतरन उनके अंदर कर दिया जाए, और वो संबंदित विश्विद्याले से जोड़ दिये जाए, यह तो डॉक्ट सब एक व्यापक उसका, उसकी रूप रेखा आप कह सकते हैं, लेकिन कि स्कूली शिक्षा जो है, अगर उसको बेहतर से बेहतर किया जा सके, हर्याणा में तो आप काम काफी करते रहें, मेरे खाले निदेशक के रूप में भी और अन्य रूप में भी, बिल्कुल जैनिंदर जी, थोड़ा से उधारन कुछ बताएं, क्योंकि मैंने देखा है कि आपने काफी सारी चीज़ें वहा करपा है, मैंने कारे ग्रहन करने के तुरंत बात, वहां पर सभी गुरुकुलों को बुलाया, केंद्री संस्कृत विश्विद्याले से सीधी हमने गरांट जारी कराई, आज वो बीस हजार रुपरती अध्यापक को भारत सरकार से गरांट जाती है, उसके बाद बच्चों बारवी की, पूरमध्यमा, रुत्तरमध्यमा, दस्वी और बारवी के समकक्ष है, तो उनको जो प्रमाणपत्र मिलता है, उसके समकक्ष का मिलता है, हर्याना विद्यान शिक्षा बोड का ही मिलता है, उनको भी मिलता है, इससे फर्क पढ़ता है, वो बच्चा पुलिस में जो बड़ा जो एक ना जोड़ पाने की वजय ये रही है कि ये रुज़गार के साथ भाशा नहीं जुड़ी है। वरतमान समय की बात कर रहा हूं है। पहले तो इस्तितियां लगती है। जो भी जुकी भाशा चाहे हूं अंग्रेजी के तरफ अगरशन है तो सिर्फ उसके पीछे कारणी है। कि वो रुज़गार या व्यवसाय या नौकरी के लिए आदमी उसके साथ जुड़ता है। तो संस्कृत के लिए भी अन्हें हृच करते ह। विए व्यक्तिका या उसके लिए संभावना वने के असके अधार पर नोकरी भी तो और भादाना या वनेुरती या तो बहुत सारे लोग तो इसको पंडितों की कह देते हैं भई इसे पंड़ता ही हो जाएगी बस लेकिन मैं यहां आपको बता दू चैनेंदर जी बड़े आयाम है इसके अंदर बे आप देखिए मैं बड़ी कोशिश की और आगे भी करूगा आपको बहुत अच्छे से प आपको एक मैं बड़ी आश्चरी की बात बता हूं मैं हरान हो गया मेरे भाई साब भी जोतिस का थोड़ा काम करते हैं मैंने देखा कि हमारे मनीशियों को हजारों लाखों और स्पूल पहले कैसे पता था मंगल का जो रंग है ग्रह का लाल है शनी का काला है और सुक्र का सेटलाइट से किसी न किसी कांड से उनको ग्यान था जो आज भी जोतिस में संबंदित है तो यदि इस ग्यान परंपरा को हम आगे बढ़ाएं तो जोतिस में भी बहुत काम है संस्कृत का भी बहुत काम है वास्तुर शास्त्र में भी बहुत काम है क्योंकि वो सारा संस्कृत में रही है जुड़ी होई ये ग्यान संपधा कहीं अरब और पश्यम के देशों तक पहुंचके दुबारा भी हमारे तारफ आ रही है लेकिन वह अभी भी उसको बहुत संमान के दरिश्टे से देखते हैं जिस तरह आपने जर्मनी का उले किया वहां संस्कृत कि पढ़ाई करते हैं तो आप भी देखें कि इन ऐसे क्षेत्रों में जहां विज्ञान है टेक्नोलोजी है इंजिनिंग है वहां भी संस्कृत की बहुत आवशक्ता या उसकी डिमांड है इसी तरह से अमेरिका में बहुत सारे विश्विद्याले है ठारा ऐसे इस तरह से हम इसको ना शुरू करेंगे तब तक संभावना नहीं होती है क्योंकि अचानक बीच में कोई ग्रेजुएशन लेवल पे पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे आके पढ़े उसके बजाए अगर हम स्कूली इस तरह से उसके साथ किशोरों को युवाओं को जोड पर प्रधानमंत्री जी ने ये कहा है कि एक वाक कि संस्कृत का लिखें है विल्कुल आप सही जगे आगे देखिए बच्चा जब चोटा होता है तो उसको आप जैसे सिखाओगे पढ़ाओगे वैसी सिखेगा आप सर्कार की और से कितनी अच्छी शुरू आते सर्वकार पांच जमातीन जमातीन का फार्मूला लागो किया है ये मैं आपको थोड़ा सा बता दू जी शुरूता इस तरव ध्यान्द है कि पांच का मतलब है कि प्ले स्कूल उसके बाद नर्सरी और उसके बाद केजी और उसके बाद फस्ट और सेकंड पांच वर्स होगे पांच प्रणा बाद नर्स है को व्यवारिक ज्यान शिका दें, ज्लम शिका दें हम बच्चे को कर पटी का रोटीजी चिका दें हम बच्छे को आणहा लेके आओ नव गच जाओ इस प्रकार की प्रारंभिष्ट तर पर ये शिक्शा देने तो बच्चा फेर आ जाएगा दूसरी कर दो तक तक या उसके बाद तीसरी चौथी पंच वी तीन हो गए पांच जमा तीन तेर हो गए छह साथ आठ जमा तीन और नो दस ग्यारे बारे ये तरेपन चौथीस का फार्मूला जो हमारी केंतर सरकार ने राश्टी शिक्षानीती में दिया तो फांडेशन कोर्स में संस कि थी लेकिन मैंने बहुत मन से पढ़ाई की थी उसमें चाहे वो उसका गद्ध हो चाहे पद्ध हो चाहे व्याकरण हो सब कुछ बहुत मन से पढ़ा था और अभी भी वो आकरशन में मन में रहता है तो इसलिए किसी ने किसी रूप में कोशिश करता हूं कि उसके साथ बहुत मैं ही संसकृती है और संसकृती मैं ही संसकार है और संसकार ग्यानेंदर जी एदी मिल गगए तो मेरे क्यालचे पूरा विश्व Means त diff Alleng is और उसमें भी काव्य और काव में भी सबसे मधूर सुभाशित वचन होते हैं। तो अब मुझे थोड़ा यह एहसास आप कराएं इस बात को कि यह जो शुलोक कहा गया है, किस रूप में इसकी व्याक्या की जा सकती है। देखिए हमारी इस संस्कृत के जो उदारता है, सहजता है, शहिष्णुता है वो इसलिए भी है कि संस्कृत एकमात रैसी भाशा है जो चंद और अलंकारों से सुसजित रहती है। जितने भी आप संस्कृत के कवियों ने श्लोकों की रचना किया है, नाटकों में किया है, चाहिए सुभाशितानी में किया है, वहाँ पर जो वर्ण है, कितने वर्ण, कितने लगु, कितने गुरु यह होने चाहिए है, तब जाकर के छंद की रचना होती है, तब जाकर के ह चोटा सा आपको धान दे दू मालो आप ये एक बहुत चोटा सुन्दर श्लोक है जो हमारा धार्मिक भी तौमेव माता चैपिता तौमेव अब देखे मैं इसको आपको गा के बताऊंगा तो कहीं भी एक भी वर्ण का गति यतिले आपको ऐसंतोष जनक नहीं लगे तौमेव माता चैपिता तौमेव अब बंधुष्च सखा तौमेव अब इसकी गिंती करेंगे तो ये बिल्कुल चंदो बद भाएगी इसलिए हमारे जितने भी संस्कृत के श्लोक है वो मधूर होते हैं और आपको तो जैने नहीं पता ही है ये मधूरता ये लालित्य कहां से आया ये देखिया भरत का जो नाटे शास्त्र है यदि आज नाटक परमपरा आप देखते हैं भरत के नाटे शास्त्र से प्रारंब होती है ये नाटक ही क्यों बलकि हम चाहे वो संगीत को देखें चाहे शास्त्री नित्य परमपरा को दे और जम्ह में तीनों वेदों का सार है। आप जब गा रहे थे तो में आता है चापिता तो में मुझे एक बात ध्यान में आई जो पहले हम बच्पन में भी सुना करते थे और बार बार ये बात हमारे सामने आती है कि चुकि ये वाचिक परंपरा से ही संस्कृत भाशा जो है वो एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक जितना ध्वनी से उसके स्वर से आप आपके अंदर वो भाव जागते हैं आरस आप महसूस करते हैं तो मुझे लगता है इसमें इसलिए मधूरता बहुत जादा है और ध्वनी पर यदि मैं चर्चा करूं तो जैनेंदर जी बहुत काम हुआ है बहुत ज्यादा काम हुआ ह जैसे यदि हम इसकी शिद्धी भी करते हैं, तो ऐसे लेकर के है तक जो मैं पहले चर्चा कर रहा था आपसे, इन वरनों के विन्यास से ही हमारी ध्वनी आगे चली, ध्वनी के बाद फिर हमारे अब शब्द आए, शब्द के बाद पिर वाक्याए और इनी शब्द वाक्या और ध्वनी से मिलकर के हमारा जो संगीत है, वो सुमधुर हुआ है, बहुत सुन्दर तरीके से, अच्छा है संस्कृत से ही हमारी जो अधिकांच भारतिय भाषाएं हैं, वो प्रेणा के रूप में या चाहें वहां स्रोत रही हैं, जन्म वहीं से हुआ है और वहीं से विक सुस कर पाएं, और कुछ भाषाओं ने अभी भी, अगर हम दक्षिन के कुछ भाषाओं की बात करेंगें, जैसे मल्यालम है, मल्यालम में बहुत सारे शब्द संस्कृत के इस्तेमाल होते हैं, मुझे लगता है, अभी भी भारत में कोई ऐसी जगे तो होगी, जहां बेंगलूरूरू से अच्छा और मैं इस आश्षरिय में था कि यही गाँ एक ऐसा क्यूं बचा है जो सारे यही संस्कृत बोलते हैं और बाकी कालिदास के टाइम में जन भाशा थी अब यह गाँ बचा है तो मेरे को ऐसा लगा ऐसा एसा हुआ कि क्योंकि दक्षन की उनकी जो क्षेत्री भाशा होते थी असमें उसका कादिया मिस्रण करते हैं तो फ़र संस्कृत बोल ले मौन को कोई ज्यादा दिखाती थी शंस्कृत के बहुत सारे शब्द मिल उनकी भाशाओं में और देखिये के जो बहुत करते हैं वहाँ पर संस्कृत के नाटकों की आज भी है तो इस रूप में प्रदर्शन का लाओं में भी पहले भी आपने उसका उलेख किया संस्कृत के अपनी भूमिका और उसका स्थान बहुत महत्पून है और आज भी संस्कृत नाटकों के ऐसे उच्सो या समारो होते हैं देश में जहां उनके प्रस्तुतियां होती हैं संस्कृत वाचन के लिए के प्रस्तुतियां होती हैं तो अभी नई नई चीज़ें नई नई प्रयास हो रहे हैं लेकिन डॉक्ट सब एक चीज़ हम थोड़ा सा इस परंपरा विरासत और प्रदरशन कला से हटकर कुछ आधुनिक आज विग्यान का यूग है और विग्यान की यूग में भी हम बहुत व्यापक स्तर पर धरती से लेकर अंतरिक्ष तक कहां कहां पहुच रहे हैं तो इसमें संस्कृत की महत को लेकर काफी चर्चा होती है इसमें देखिए आपको पता होगा नासा ने भी इस बात को माना है कि जो कम्प्यूटर के लिए उप्यूक्त भाषा है वो संस्कृत है डॉक्ट सब संस्कृत की वैग्यानिक्ता को लेकर एक बहुत पुराना वैख्यान मैंने सुना था सुष्मा स्वराज जी का सुष्मा जी भारत की विदेश पंतरी थी बहुत बड़े राजनीता थी इस द स्कृत विश्वकी सबसे वैग्यानिक भाषा है कि जब दुनिया में टॉकिंग कंप्यूटर बनाने की बात चली तो प्रश्न उठा कि कौन से भाषा उसके लिए चुनी जाए क्योंकि कंप्यूटर का आपना कोई विवेक नहीं होता जो आप बोलते हैं वही वो लिखता ह और जो लिखा जाता दिया जाता है उसी को वो पढ़ता है इसलिए भाषा व्याकरण की दृष्टी से भी वेग्यानिक होनी चाहिए और धनी की दृष्टी से भी जो बोला जाए वही वो पढ़े आज गर्व से माथा उंचा करके कह सकती हूं कि विश्व की तमाम जिस भाषा को सर्वता उप्युक्त पाया गया कंप्यूटर के लिए वो संस्कृत है क्योंकि जैसे अंग्रेजी में एनो नो भी नो है और के नो डव भी नो है अब अगर आप कंप्यूटर को बोलें आइनो दिस तो तो लिखेगा आई एनो नो दिस कोई अर्थी नहीं न लेकिन संस्कृत में जो बोला जाता है वही लिखा जाता है यहां तक कि छोटी ई और छोटे उ की मात्रा की धनियां भी अलग है इती यदि आपने छोटा बोला तो इती लेकिन दही बड़ी की मात्रा बोला तो दही तो जो बोलेंगे वो लिखेगा जो लिखेगा वही के अनुसार उसको चुन सकता है एक प्रसंग है रामायन का कि जिस समय भगवान फ्रीराम लंकेश पर विजय प्राप्त करने के लिए लंका जाते हैं तो भगवान शंकर की आराधना करते हैं वो स्थुति जिसमें करते हैं वो रामचरित मानस में रुद्ध्राष्ट्रकम के नाम से समाविष्ट किया गया है रुद्राष्ट्रकम के शब्द है नमामी शमीशान निर्वान रूपम विभुम व्यापकम ब्रह्म्ह वेदस्व रूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरीहम चिदाका शमाका शवासम भजें लेकिन उसी समय श्री राम पर दमन निनाद वद्दमर्वयम चकार चंड तांडवम तनो तुने शिवेशिलम धगत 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 जवल ललाट पट पावके किशोर चंदर शेखरे रतिप्रतिक्षाम ममा धराधरेंद्र नंदिनी विलास बंदु बंधूरा सुर्दिगंत संतिप्रमोद मान मानसे यहां बैठे किसी एक पांच वर्ष के बालक के सामने यदि मैं केवल ये दो श्लोक रख दूं और ये कहूं कि बच्चा ये बताओ इसमें से कौन सा रामन ने रचा होगा और कौन सा रामने पढ़ा होगा तो बिना कुछ जाने वो कहेगा कि डमट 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 ये र हो जाएंगे संस्कृत के रचनाकार हैं दंडी उनका एक नाटक है दश कुमार चरितम जिसमें दस राजकुमारों की कथा है अलग-अलग उसमें एक कथा आती है राजकुमार विशुत की प्रसंग है कि वो आखेट के लिए शिकार करने के लिए जंगल में जाता है एक ती पूरे संवादों में कहीं भी ओष्ठांग का प्रयोग विशुत से नहीं करवाया है ओष्ठांग क्या है पूरा अलफाबेट हिंदी का जो पवर्ग है वो उस्ठांग है पफभभभमा दोनों होट मिलाकर बोले जा सकते हैं अगर दोनों होट में से एक होट नहीं है तो पवर्ग वोश्ठांग है तो अगर उसका एक होट कट गया तो उसने पवर्ग का उचारण कैसे किया ये कोई भी प्रश्ण कर सकता था रचनाकार से इसलिए अनेक सम्वादों में कहीं भी ओष्ठांग का प्रयोग नहीं है यह संस्कृत की विज्ञानिकता तो यह इसी भाशा है जिसमें एक एक शब्द के सौसो परियाएवाची आपको मिल जाते हैं कितना बड़ा विकल्प मिल रहा है यदि आप अंग्रेजी की बात करेंगे तो नोज कह दिया बसनाक है आख कह दिया तो उसका भी आई है हमारे हैं तो अक्षी है नेतर है दिग है चक् पक्ष है शोताओं कारिकरिम पोस्ट वॉक्स नमबर 111 में आज हम संस्कृत को लेकर चर्चा कर रहे हैं विश्व संस्कृत दिवस के संदर में जिसका उलेक प्रदानमंत्री जी ने किया मन की बात में और डॉक्टर दिनेश शास्री जी जो की प्रख्याद संस्कृत के व जाहिर सी बात है अब आप जिस वेध विज्ञान और प्रदगी की विश्विध्याले के साथ जुड़े हुएं वहां तो विशेश तोर पर इन पर कार्य शुरू हो चुका है जो हमारे पास ग्यान की संपदा है चाहे वो योग हो आईरवेध हो चिकित्सा हो विज्ञान ह वो सब कुछ इसमें है किन किन रूपों में है किस किस तरह से थोड़ा उस पर प्रकाश जरूर डालें मेरा तो आपके प्रशन का उत्तर यह है संप्षिप्त मैं तो कहां-कहां नहीं है यह भी बात सही है बिल्कुल देखिए यदि आप योग की बात करते हैं योग की मैं पहले इसलिए बात कर रहा हूँ कि स्वास्त ही आदमी का सबसे बड़ा जीवन है. बिल्कुल. व्यक्ति स्वास्त है तो उसको सब चीज अच्छी लगती. योग में आप देखिये कि पतंजली को हम योग गुरु मानते हैं. और उसका जो पहला सूत्र है योग कहते हैं योग अश्च्चत वर्ति निरोधा हैं. यहां से हम स्टार्ट करते हैं. और उसके बाद चलते चलते फिर हम शारीरी की योग पर आज भारत विश्व गुरु हैं. योग करते हैं तो स्वस्ति भी रहते हैं. हमारी योगी की जो परंपरा है, वो हमारी ज्ञान परंपरा का अभिन्दंग है। यदी आएरवेद की बात करते हैं, तो आप यह देख लीजिये कि हमारी जो हमारी सरकारी तंत्र में जोबी दवाईय या जो हमारी अंग्रेजी दवाईय वो रreact भी कर जाती है, करती है, लेकिं हमारी आइरवेद की दवाईय की आप ले वहारी दे ज़या है भी अप आईरुएद की ख्षेतर में भी बहुत आगे रहे हैं और रहेंगे आपको शायद पता होगा पहले नाडिया वैद्य होते थे यह हमारी योग परमपा इसमें आईरुएद में है मुझे तो हैरानी होती है डोट सब की सिर्फ हाथ में नाडी को पकड़ के वो खुद बताते अब हम टेस्ट करा के आते हैं तो टेस्ट के बाथ पुरी ऐक्षि लोगेरा जो थे वो सल्चिक स्सा थे पर हमारा पुरा काम थे यजदी हम और आगे बढ़ते हैं तो बेन करशी क्सेतर देखे या को gast dedicate वहारा बहुत बड़ा काम चल रहा है अगने एक वर्ष के बाद जब हम उनको पुब्लिश करेंगे समाज के सामने तो आपको लगेगा कि वास्तो में योग परमपरा में हमारी यह सारी चीज़ नहेत है लेक चीज थोड़ा बताएं आप क्योंकि एक पक्ष ऐसा है जहां जब भी कोई पूजा पाच होता है कोई भी यग्यावन होता है तो हम संस्कृत में ही मंत्रों का चारण करते हैं लेकिन संस्कृत में मंत्रों के चारण की भी एक विशेश पद्धती है जो उसकी स्वर निश्वत्ती होती है उसके हिसाब से क्योंकि उसका प्रभाव होता ह जब तो निर्जीम हैं, लेकिन उसमें जब हम जिस धंग से उसको प्रसुत करते हैं, तो सजीव हो जाते हैं, तो इसके लिए मुझे लगता है कि बेसिक तोर पर कुछ न कुछ हमें संस्कृत का ओचारन संस्कृत की भाशा के साथ संबंद बनाना शुरू कर देना चाहिए, शुरू आती दोर में हम किस तरह से इसको लेकर आगे बढ़ें, ताकि इतना तो हम कर सकें कि माली जी अगर हम कोई मंत्रो चारन कर रहे हैं, तो हम उसको शुद्ध धंग से करें। तो हम उसे तकराती हैं, तब वह कोई ना कोई ऐसा रूप लेती हैं कि आप उस तरंगों के माध्यम से हमारी जो वैज्या निकता है, या जो हमसुद्ध लाव होरा. होगी तो सकारात्म की होगीaterial. अब आपको मैं इसका छोटा सा उदान देता हूं. जब हम मन्दिर में जाते हैं, तो वहाँ पर हम घंटी का बजाते हैं, मंतर बोलते हैं, और उस गुंबद में, जो मंदिर की गुंबद है, उश में सब घंटी तो उस घंटी का जो नाद है, वो उस गुंबद में अंदर ही अंदर जब टक्राता है, टक्रा करके वो वाइब्रेशन्स जमावारे मस्तिष्क में टक्राती हैं, तो हमारी जो गरंथियां हैं, हमारी जो मसल्स हैं, वो बिल्कुल रिलेक्स हो जाती हैं, इसलिए आप देखत आपका प्रश्न है कि हम इसमें किस प्रकार से शुरुवात कैसे कर सकते हैं? तो शुरुवात तो आपको मैं बता दूब श्वस्थि वाचन में बहुत थोड़े से ही श्रोक है. और मैं तो कहता हूं कि यदि व्यक्ति विधी विधान से भी कहीं नहीं सीख सकते हैं, तो सबसे प्रारम भी हमारा एक ऐसा अच्छा भगवाल ने दिया है अपना गहत्री जो मंत्र है इससे यह प्रारम कर देए लगभग सबको याद हो जाता है हाँ बच्चों को भी आद होता है स्कूल में जाते हैं तो यदि बच्चे और भी कुछ नहीं है तो ग्यारे मंत्र है एककिस है एक सो एक है उनी से हो अपना यग शुरू कर देगा तरी मंत्र से तो धीरे धीरे उनके रूची बढ़ेगी लेकिन जो वाक्य निर्माड है या कि छोटे चोटे शब्दों को हम समझ पाएं उसके लिए भी कोई ऐसा प्लेटफॉर्म है मालेजी आज कल तो डिजिटल का यूग है कहीं ऑनलाइन कुछ ऐसी चीजे हो या कोई एप हो संस्कृत के जिन पर हम शायद इसके बारे में कुछ काफी काम है आप यह चीजे यद का लगा करके और ध्यान लगा करके आप लोग बैढ़ जाएं और धीरे धीरे उसका स्मरण करें तो याद हो जाएगा आज आपकी बाचीत जो है उसका भी बहुत प्रभाव पड़ेगा मझे लगता आपसा क्योंकि इतने रोचक डंक से इतनी सारी बाते आपने आज तो इस रूप में आगे बढ़े हम संस्क्रित को लेकर भी आपका डॉक्ट सब इस कारके में आने के लिए बहुत बहुत आभार मैं भी आपका करतग्य हूँ और आपका स्टूडियो का आपके सहयोगियों का और इस से जुड़े हुए सभी सुरोताओं के परती मैं करतग्यता व्यक्त करता हूँ धन्यवाद प्रकट करता हूँ और ये विश्वास दिलाता हूँ कि माने निये प्रधानमंतरी मोधी जी जो एक वाक की लिखने की जो बात की है इसको हम शुक्ष्मतया आगे बढ़ाएंगे इसका प्रचार प्रसार करेंगे तबी संस्कृत आगे बढ़ेगी संस्कृत आगे बढ़ेगी तो आपको पता है फिर हमारा हमारी संस्कृती ज्वलंत और जीवंत रहेगी और जब जीव कारी हो और सर्वे भवंतु सुखिना, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्रानी पश्चंतु मा कश्यत दुख भाग भवेत। इस कार्क्र में जो भी बाचीत हम लोगों ने की है और जो भाव या संदेश आप तक मह請े हैं, वो कहीं न कहीं आपको भी प्रेरित करेंगे, संस्क्रत के साथ जुड़ने के लिए, क्योंकि संस्क्रत के साथ जुड़ने का मतलब यह है, कि अपनी जो संब्रिद्द, व nós रहे थे कारिक्रम पोस्ट बॉक्स नंबर 111 इस कारिक्रम के प्रसुत करता थे जैनीन रिसेंग